Assalamualaikum doston, क्या आप भी kinemaster में इसी तरह इंट्रो बनाना चाहते हैं? तो आइए इस वीडियो में सीखते हैं। Welcome to NS editing channel. KineMaster open करने के बाद आपने पहले क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है और यहाँ से एक प्रोजेक्ट ओपन करनी है। प्रोजेक्ट ओपन करने के बाद आपने इसका ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपने अपने लेयर को एक्सटेंड करना है। मेन लेयर को एक्सटेंड करने के बाद आपने अपने लेयर में टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने टेक्स्ट ऐड करनी है। फिर आपने अपने टेक्स्ट के फ़ॉन्ट्स चेंज करना है। ये देखिए मैं यहाँ से फ़ॉन्ट्स चेंज कर रहा हूँ। वेनिशिंग के फ़ॉन्ट्स मैंने सेलेक्ट किए हैं। फ़ॉन्ट्स चेंज करने के बाद आपने अपने टेक्स्ट को स्क्रीन में एडजस्ट करना है। यहाँ से आपने इसकी जूम को कम करना है। आप इसका जूम टू फिंगर के ज़रिए भी कम कर सकते हैं या एक कोने से पकड़ कर। इसके बाद आपने लेयर में से एक तस्वीर ऐड करनी है। अपनी गैलरी से एक तस्वीर ऐड करनी है। तस्वीर ऐड करने के बाद आपने इसे फुल स्क्रीन करना है। ये देखिए मैंने इसे फुल स्क्रीन किया। अब आपने फिर अपने तस्वीर पर क्लिक करना है और यहाँ से ब्लेंडिंग का इस्तेमाल करना है। ब्लेंडिंग के इस्तेमाल में आपने मल्टीप्लाई सेलेक्ट करना है। ये देखिए यहाँ से फिर आपने अपने पिक्चर पर क्लिक करना है और इसे फ़िल्टर में इसका कलर चेंज करना है। ये देखिए मैं इसका कलर चेंज कर रहा हूँ और इसका कलर हो गया है चेंज। इसके बाद भी आप अपने टेक्स्ट को एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं ये अपने टेक्स्ट एडजस्ट कर रहा हूँ। ये देखिए अगर आपने अपने टेक्स्ट को और भी खूबसूरत लुक देनी है तो आपने ओवरऑल एनिमेशन पर जाना है। अपने पिक्चर पर क्लिक करके और ऑल एनिमेशन पर जाना है। ये देखिए यहाँ से मैं डिफरेंट एनिमेशन सेलेक्ट कर रहा हूँ और अपने टेक्स्ट का लुक देखे ज़बरदस्त। अगर आपके पास मोबाइल में kinemaster है तो इसी तरह एडिटिंग करके आप हज़ारों नहीं लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो आज ही kinemaster इंस्टॉल करें और अपने मोबाइल से फ़ायदा उठाएं। शुक्रिया। इसी तरह मज़ीद शॉर्टकट स्टेप जानने के लिए NS Editing को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।